सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का अपने, आपके अपने परिवार let's crack bank exam पे। गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, राधे राधे। सभी लोग जुड़ जाइए, session को फटाफट से शेयर कर दीजिए। मेरी आवाज आ रही है तो एक बार बताइएगा आप लोग कि हाँ सर बिल्कुल सब कुछ सही चल रहा है, फाइन चल रहा है। दोस्तों आप लोग को बहुत जरूरी इंफॉर्मेशन देनी है। आप यहां पे देख पा रहे हैं कि देश के नंबर वन टीचर्स का एक बैच बना है, वॉरियर बैच। जो भी बेस्ट है वो इस बैच के लिए अब आप नए सिरे से जो तैयारी कर रहे हैं, sbi po के लिए हम लोग टारगेट कर रहे हैं और इसमें सारे एग्जामिनेशन को हम लोग कवर करेंगे। जो लोग भी आने वाले sbi po के लिए और आने वाले किसी भी एग्जामिनेशन, बैंक एग्जामिनेशन के लिए तैयारी कर रहे हैं, मैथ में लेजेंड सुमित सर, रीजनिंग में legend Radhe sir, Nimisha ma'am, English में legend ma'am Nimisha Bansal ma'am, ये सभी लोगों का दोस्तों एक कंबाइंड आपको बेस्ट बैच Unacademy प्रोवाइड करा रहा है। इस बैच में इनरोल कर लें सभी लोग जल्दी से जल्दी। ये बैच दोस्तों दो फरवरी को स्टार्ट हो रहा है, सेकेंड ऑफ फेब को स्टार्ट हो रहा है। प्लस सब्सक्रिप्शन वाले सब लोग इनरोल कर ले जिनके पास प्लस सब्सक्रिप्शन है, और जिनके पास प्लस सब्सक्रिप्शन नहीं है वो ले ले। और दोस्तों इसमें इनरोल कर लें अपने आप को। और PSR10 पे आज जो है एक साल पे छह महीने का एक्सटेंशन मिल रहा है, उसका लास्ट डेट है और डिस्काउंट भी है। तो ये जो है आप लोगों के लिए बहुत बेस्ट अपॉर्चुनिटी है अपनी तैयारी को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए। अपने तैयारी को, हर गेम का एक लेवल होता है, उसको पार करने के लिए महारथियों की जरूरत होती है, गाइडेंस की जरूरत होती है। हर सब्जेक्ट में यहां पर आप लोगों को दोस्तों बेस्ट प्रोवाइड करने की कोशिश Unacademy कर रहा है। क्या बात है। अनुराग कफालती कर से खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर के पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। सही बात है, इतनी मेहनत करो, इतनी मेहनत करो कि फिर किस्मत भी तुम्हारा साथ देने लगे। और किस्मत उसी का साथ देती है जो मेहनत करता है, क्योंकि आप उस रास्ते पे जा रहे हैं और उसी रास्ते पे रोज जा रहे हैं, किसी न किसी दिन तो मिल ही जाएगा वो जिसे आप शिद्दत से चाहते हैं, तो फिर सारी कायनात आपको मिलाने के लिए लग ही जाएगी। समझ रहे हैं? तो दोस्तों आप जिस रास्ते पे निकले हैं वहां पे आपकी मदद करने के लिए ये वॉरियर बैच आ रहा है, आपको रास्ता दिखाने के लिए।
ज्यादा जानकारी GA by Piyush sir Telegram पर आपको हमेशा अपडेट होती रहेगी कि मेरा कौन सा बैच आ रहा है, मेरा कौन सा की, की क्लास कौन सी कब है, उसके लिंक, उसके बाद उसकी पीडीएफ, ये सारी चीजें दोस्तों आप लोग को मिलती रहती है। साढ़े पांच बजे let's crack bank exam पे क्लास होती है। ग्यारह बजे दोस्तों Unacademy ऐप पर मैं इस समय जनवरी का रिवीजन करा रहा हूं, इसे जरूर ज्वाइन करिए। सुबह नौ बजे आज क्लास स्टार्ट हो गई है दोस्तों, जिसमें मैं बजट के कॉन्सेप्ट पढ़ाने वाला हूं। तो नौ बजे ग्यारह बजे सारी क्लासेस ऑन कर दी है। मैंने बोला था सत्ताईस तारीख से सारी क्लासेस ऑन हो जाएंगी, ठीक है। और सारे के जो है मैंने लिंक रात में ही भेज दिए थे आप लोगों को, ठीक है। PSR10 मेरा कोड है दोस्तों, इसे भी याद रखेंगे। बहुत सारे बैचेस हैं दोस्तों Unacademy ऐप पर, अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको केवल ऐसा नहीं है कि Piyush Sir का बैच मिलेगा या सुमित सर का बैच मिलेगा, आपको सौ टीचर है सौ के बैच मिलेंगे। सुमित सर के जितने बैच आए हैं वो भी मिल जाएंगे, आएंगे वो भी मिल जाएंगे। राधे सर के जितने बैच आए थे आए हैं आएंगे, निमिषा मैम के जितने आए थे आए हैं आएंगे। और ऐसे जितने भी टीचर है हर सब्जेक्ट के अनलिमिटेड एक्सेस, जैसे नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन होता है, सारे एग्जामिनेशन के कोर्सेज के बैचेस मिल जाएंगे। टेस्ट एनालिसिस यानी मॉक टेस्ट दो, उसके बाद अपना एनालिसिस करो कि हम जो है कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, कहाँ गलती हो रही, कहाँ ज्यादा टाइम लग रहा है। लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड सेशन और पीडीएफ का भी यहाँ पे ऑप्शन ऐसा है कि आप एनोटेशन के साथ जो लिखा हुआ है टीचर ने वो उसके साथ आपको मिल जाता है। स्टडी मटेरियल्स मिलते हैं, स्टडी प्लानर, पर्सनल गाइडेंस, सब कुछ आपको प्लस में अवेलेबल है। ऑफलाइन में जो आप टीचर से बात कर पाते थे, अपने डाउट्स पूछ पाते थे, उस फीलिंग को ऑनलाइन में लेने के लिए रेज हैंड की फैसिलिटी यहां पे दी गई है। यानी दिन रात Unacademy आपको बेस्ट चीज देने के लिए हमेशा काम कर रही है। दोस्तों एक महीने का सब्सक्रिप्शन लेंगे तो तेरह सौ पचास रुपए पर मंथ का पड़ेगा, दो साल का लेंगे तो तीन सौ पच्चीस रुपए पर मंथ का पड़ेगा। एक साल से ऊपर पे छह महीने एडिशनल मिल रहा है, छह महीने से ऊपर पे नो कॉस्ट ईएमआई मिल रही है, जीरो बैलेंस पे लोन, जीरो परसेंट पे लोन लीजिए। और PSR10 code पर आपको बेस्ट डिस्काउंट जो भी अवेलेबल है वो बेस्ट डिस्काउंट मिलेगा दोस्तों। क्लियर है, याद रहेगा। आजकल कुछ गार्जियन चाहते हैं मेरे बच्चे को प्रायोरिटी मिलनी चाहिए, वो थोड़ा कमजोर है। ऐसे बच्चों के लिए आइकॉनिक फीचर आया है जिसमें हैंड रेज और डाउट फीचर में उसको प्रायोरिटी दी जाएगी। उसके लिए उसको 24 मंथ के लिए तीन सौ नब्बे रुपए पर मंथ, यानी थोड़ा सा एक्स्ट्रा कॉस्ट खर्च करना पड़ेगा। रिपब्लिक डे पे आपके लिए जो ऑफर आया था वो क्या आया है कि 25 से 27 तारीख तक 10% का डिस्काउंट आपको मिलेगा PSR10 code पर, ठीक है, क्लियर है। इसके बाद दोस्तों हर संडे को यहाँ पे कॉम्बैट आपका एग्जाम होता है जिसमें आप लोगों को गिफ्ट मिलते हैं, सैमसंग मोबाइल, अमेजॉन वाउचर, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल रही है, ठीक है, क्लियर है।
उसके बाद दोस्तों 11 बजे अपनी क्लास हो रही है और सुबह 9 बजे अपनी क्लास हो रही है। ऐप पे फ्री क्लास, फ्री क्लास में स्पेशल क्लास हम लोग कहते हैं, और प्लस क्लास हम लोग की पेड होती है। तो प्लस क्लास हमारी चल रही है रात को 9 बजे और 2 फरवरी से भी जो शुरू हो रही है वो भी चलेगी रात को 9 बजे। इस समय मैं कैप्सूल पढ़ा रहा हूं जो कि 31 जनवरी तक पढ़ाऊंगा। ESIC और आरआरबी, सीबीटी या किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, एसएससी सीजीएल की भी, तो आपको 6 मंथ Current Affairs कैप्सूल तो पढ़ना ही है। वो मैं यहाँ पे आप लोग को प्रोवाइड करा रहा हूं। ये प्लस वालों के लिए है रात को, और सुबह ये जो है फ्री स्पेशल क्लास बैंकिंग के कॉन्सेप्ट का चैप्टर नंबर 26। अभी मैंने लास्ट क्लास में बजट की हिस्ट्री पढ़ाई थी, फिर बीच में एग्जाम्स आ गए थे तो रुक गया था। आज मैं बजट के कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा। फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, प्राइमरी डेफिसिट क्या होता है, कंसोलिडेटेड फंड क्या होता है, कंटीजेंसी फंड क्या होता है, पब्लिक अकाउंट फंड क्या होता है, ऐसी बहुत सारी टर्म्स होंगे। रेवेन्यू रिसिप्ट में क्या आता है, कैपिटल रिसिप्ट में क्या आता है। आज बहुत ही टेक्निकल जो है कि क्लास होगी, तो दिमाग एकदम फ्रेश करके आइएगा, पहले से ही समझ जाइए कि बहुत टेक्निकल बातें होंगी, तो एकदम ध्यान को कंसंट्रेट करके क्लास में आइएगा। ऐप पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है वहां से भी, और यहाँ पे Piyush singh नाम से सर्च कर सकते हैं बैंक एग्जाम कैटेगरी पे। तो दोस्तों ये 9 बजे क्लास होगी और ये 11 बजे होगी, ये दोनों क्लास ऐप पर अभी होगी। अब आ जाते हैं आज के प्रश्नों पर, आज के Current Affairs पर। डीजीसीए ने किस अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डे पर 20 लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया है दोस्तों? तो ये जुर्माना लगाया गया है क्योंकि ये मेंटेनेंस नहीं रख रहे, रनवे को साफ सुथरा नहीं रख रहे, रनवे पे जो है लापरवाही बरती जा रही है। कोलकाता इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जिसे कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट के नाम से जाना जाता है, 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाए। शिंजो आबे, जापान के पूर्व प्रधानमंत्री को नेताजी पुरस्कार दिया गया। और नेताजी के नाम से दो लोग, दो आ, आपदा प्रबंधन पुरस्कार दिए जाते हैं। आपदा प्रबंधन पुरस्कार हर साल दिए जाते हैं, वो आपको बताना है कि किसे मिला है, ठीक है। तो दोस्तों जो दमदम हवाई अड्डा है, ये जो कोलकाता का इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, इसने जो है मानदंडों का उल्लंघन किया है, रनवे रख रखाव की उपेक्षा की है, तो जिसकी वजह से यहाँ पे नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने इनके ऊपर जुर्माना लगाया। कोलकाता पहले भारत की राजधानी हुआ करती थी, लेकिन आज बंगाल का हालत बहुत ही बदतर कर दिया है। बल्कि बंगाल से अलग होकर बांग्लादेश बहुत आगे निकल गया, पाकिस्तान से अलग होकर बांग्लादेश आगे निकल गया, लेकिन बंगाल कहीं ना कहीं अपने जो है पिछड़ी मानसिकता की वजह से पीछे ही रहता चला जा रहा है। कभी रतन टाटा वहां नैनो का प्लांट लगाए थे, ऐसा बवाल काटे, ऐसा बवाल काटे बंगाली लोग की ममता बनर्जी को मुख्यमंत्री बना दिए और रतन टाटा को वहां से भगा दिए। रतन टाटा को फिर मोदी ने एकदम आई एकदम विधिवत स्वागत करके नैनो प्लांट वहां लगवाया। दोस्तों वो हैज बिकम द, तो इन लोगों को यही नहीं पता कि इनका कल्याण कैसे होगा जब ये इंडस्ट्रीज को भगा देंगे तो। Who has become the new ambassador of the internet panel on UASG languages? UASG भाषाओं पर इंटरनेट पैनल के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने दोस्तों? तो ये नए एम्बेसडर बने हैं विजय शेखर शर्मा। विजय शेखर शर्मा जिन्होंने पेटीएम लॉन्च किया दोस्तों, 197 कंपनी है, मदर कंपनी, पेटीएम के फाउंडर हैं। और दोस्तों आपको ये बताना है कि पेटीएम का आईपीओ भी आया था, तो कितने का वो आईपीओ था, कितने का ये आईपीओ था? शिव कुमार बता रहे हैं कि आपदा सम्मान विनोद शर्मा को मिला, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। और एक संस्थान को भी मिला है। संगीता ने बताया इस कि आपदा सम्मान प्रबंधन सम्मान विनोद शर्मा को मिला, वेरी गुड। लेकिन एक जो है संस्था को भी मिला है, वो आप लोग को बताना है, ठीक है। तो दोस्तों पेटीएम का आईपीओ कितने का था, ये जो है आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया। कहां पूछा गया है? आईबीपीएस क्लर्क के एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। फटाफट से बताइएगा दोस्तों। अगर हम लोग यहां पे बात करें, विजय शेखर शर्मा को यूएसजी भाषाओं पर इंटरनेट पैनल के एम्बेसडर के रूप में नामित किया गया है। वैश्विक इंटरनेट निकाय आईसीएएनएन द्वारा समर्थित उद्योग जगत के नेताओं की एक समुदाय आधारित टीम है ये, जिसका नाम है यूएएसजी यानी यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस स्टीयरिंग ग्रुप। इसका एम्बेसडर इनको बनाया गया है। ये जो इंटरनेट बॉडी है दोस्तों आईसीएएनएन, आईसीएएनएन का जो हेडक्वार्टर है दोस्तों वो कैलिफोर्निया में है। कहां पे है? कैलिफोर्निया में है। Internet corporation for assigned named and number, ठीक है दोस्तों। कौन सा देश दुनिया में ककड़ी और खीरे का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर बन गया है? Which country has become the largest exporter of cucumber and gherkins in the world? इसको क्या पढ़ोगे यार, घरकिन पढ़ोगे कि झरकिन पढ़ोगे? घरकिन हम लोग घर से निकलते ही पढ़ लेते हैं इसको। तो यहाँ पे ककड़ी और खीरे का बड़ा निर्यातक कौन बन गया दोस्तों? इंडिया बन गया है। और स्वीट ककम्बर, स्वीट ककम्बर दोस्तों, स्वीट ककम्बर जो है नागालैंड का, जिसको कि जीआई टैग भी मिला है, इसको जीआई टैग भी मिला है दोस्तों, है ना।
सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है भारत। भारत जो है दूध का भी सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। दोस्तों एक बार मैं आप लोगों को पढ़ा रहा था कि इन्वेस्ट इंडिया का मैप वाइज कि कौन सा किस राज्य में नंबर वन है। रबड़ में नंबर वन है केरल, और ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। डॉट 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 ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर एक अध्ययन प्रकाशित किया है जिसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर खर्च और निवेश के मामले में भारत को डॉट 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 स्थान पर रखा है। तो बताइए किस संस्था ने पब्लिश किया है study on artificial intelligence which ranked India at dot position in term of spending and investments on artificial intelligence. तो दोस्तों ये ब्रुकिंग इंस्टीट्यूशन ने किया है, यहां पर लॉन्च किया है और भारत को छठवें स्थान पर रखा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर खर्च और निवेश के मामले में छठे स्थान पर दोस्तों भारत को रखा गया है, ठीक है, यानी भारत टॉप टेन में शामिल होने में कामयाब रहा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, ठीक है। चलिए ये बहुत अच्छी बात है। दोस्तों उस नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी का नाम बताइए जिसने हाल ही में मर्चेंट पार्टनर और कंज्यूमर्स को क्रेडिट प्रोडक्ट प्रदान करने के लिए, यानी प्रोडक्ट पे उधार प्रदान करने के लिए 197 कम्युनिकेशन के साथ भागीदारी की। 197 कम्युनिकेशन मदर कंपनी है किसकी? पेटीएम की दोस्तों, किसकी? पेटीएम की। अभी ये सब पेमेंट बैंक सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड हुए हैं। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ गया कि बताइए कि अभी India post payment bank RBI act के किस शेड्यूल में हुआ। तो मैं बार बार पढ़ाता हूं सेक्शन टू ई में, सेकंड शेड्यूल में, शेड्यूल पे पेमेंट बैंक चार हैं, छह टोटल पेमेंट बैंक, ये बार बार पढ़ाता हूं मैं। गुजरात इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार मिला। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड। अरे आईपीओ नहीं 9.26, आईपीओ नहीं है 9.26, 9.26 मिलियन तो वो है ट्रांजैक्शन है यूपीआई का। आईपीओ यूपीआई एक ही समझ रहे हो क्या? आईपीओ मतलब शेयर बाजार में आया, शेयर बाजार में आया तो आईपीओ लॉन्च हुआ था। कितने रुपए का आईपीओ था पेटीएम का? तो दोस्तों पेटीएम 2010 में फाउंड हुआ, नोएडा उसका हेडक्वार्टर है। और नोएडा का भी शायद फुल फॉर्म पूछ लिया था क्या इस बार एग्जाम में? नहीं, अच्छा नोएडा से ये पूछा था कि जेवर एयरपोर्ट, मैं बार बार पढ़ाता था तुम लोग को कि जेवर एयरपोर्ट ज्यूरिक की मदद से डेवलप किया जा रहा है। यही क्वेश्चन सेम पूछ लिया कि जेवर एयरपोर्ट किस देश के मदद से जो है शुरू जो है वो किया जा रहा है, सेम। और यही चीज जब भी मैं नोएडा के बारे में बताता था तो ये बात जरूर बताता था, जेवर के बारे में बात करते थे तो ये बात जरूर बताता था, सेम चीज क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया।
ठीक है, क्लियर है। तो फुलर्टन के साथ दोस्तों इनका टाई अप हुआ है बाय नाउ पे लेटर जो मुहिम चल रही है। बाय नाउ पे लेटर में दोस्तों भारत पे ने एक कंपनी बनाई है पोस्ट पे करके कि अभी खरीदो बाद में पे करना, चलो कोई बात नहीं। किस संगठन ने हाल ही में सोशल प्रोटेक्शन सर्विस के लिए पश्चिम बंगाल सरकार को 125 मिलियन अमेरिकी डॉलर लोन दिए? दोस्तों ibps po में भी ये क्वेश्चंस आए हैं और आईबीपीएस क्लर्क में भी आए हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक या वर्ल्ड बैंक अगर लास्ट के दो मंथ एग्जामिनेशन के हैं और किसी को लोन दिया है तो वो एग्जाम में जरूर आएगा, वो एग्जाम में जरूर आएगा। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। पेटीएम ने मनीग्राम के साथ जो है टाई अप किया था इंटरनेशनल फंड ट्रांसफर के लिए, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया है, ये क्वेश्चन भी दोस्तों आपके एग्जाम में आया है। क्लियर है, आया है कि नहीं आया है? बहुत बढ़िया। तो दोस्तों यहां पे आंसर हो जाएगा वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन में, डेविड माल्पस इसके हेड हैं, अंशुला कांत इसकी सीएफओ और एमडी हैं और रणजीत सिंह दिसाले एजुकेशन एडवाइजर हैं। ठीक है, क्लियर। चलिए, वर्ल्ड बैंक की सस्ते दरों पर लोन देने वाली शाखा का नाम है आईडीए और आईएफसी इसकी निवेश शाखा है जिसने 250 मिलियन का लोन एचडीएफसी को दिया था ग्रीन हाउसिंग फाइनेंस के लिए और आईएफसी ने फेडरल बैंक केरल को में निवेश भी किया था। भारत में एमएसएमई के लिए एक नया फिनटेक प्लेटफॉर्म डेवलप करने के लिए किस कंपनी ने हिताची पेमेंट के साथ टाई अप किया है? हिताची पेमेंट के साथ दोस्तों इंडी पैसा ने टाई अप किया। किसने? इंडी पैसा ने टाई अप किया है, एक फिनटेक प्लेटफॉर्म लेके आ रहे हैं। अभी आपको याद हो पिछले महीने तो इंडी पैसा ने एनएसडीएल पेमेंट बैंक के साथ भी टाई अप किया था। इंडी पैसा ने एनएसडीएल पेमेंट बैंक के साथ भी टाई अप किया था दोस्तों, याद आ रहा है। दोस्तों आर्मेनिया के राष्ट्रपति का नाम बताइए जिन्होंने हाल ही में देश के राष्ट्रीय संकट के कारण अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। तो दोस्तों उनका नाम क्या है यहाँ पे? आर्मेन सार्किसियन। यानी कि हमें आर्मेन आर्मेनिया, आर्मेन आर्मेनिया नाम देश से मिलता जुलता है तो ज्यादा हम लोगों को कोई तकलीफ भी नहीं होगी। तो आर्मेन आर्मेनिया, क्या बात है। को इंडियन एक्टर को ढाका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट एक्टर के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दोस्तों जयसूर्या को जो है बेस्ट एक्टर के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ठीक है, मलयालम अभिनेता जयसूर्या ने फिल्म सनी के लिए यहां पे बेस्ट एक्टर का अवार्ड जीता है। दोस्तों ढाका फिल्म फेस्टिवल में कुझंगल को जिसका नाम पेबल्स इंटरनेशनल नाम पेबल्स है। दोस्तों इसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया है, इसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया। ये एक तमिल मूवी है, ये एक तमिल मूवी है दोस्तों। इसको ऑस्कर में भी प्रविष्टि के लिए भेजा गया था, लेकिन ऑस्कर में नॉमिनेट कौन हुई है? ऑस्कर में नॉमिनेट हुई है आपकी राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता फिल्म मरक्कर, जो कि मलयालम की मूवी है। ये ऑस्कर में नॉमिनेट हो गई है दोस्तों। आज की एकदम ताजा ताजा खबर तोड़ के लाया हूं पेड़ से। और दूसरी जो श्रीवल्ली वाला जो चप्पल जिनका निकल जाता है अल्लू अर्जुन, उनकी जो पिक्चर आई है पुष्पा, उसके डायरेक्टर ने एक और मूवी बनाई थी जय भीम। जय भीम को भी दोस्तों ऑस्कर में नॉमिनेट कर लिया गया है। ये दो एकदम ताजा ताजा खबर है, एकदम ताजा ताजा खबर है। जयपुर जय भीम और मरक्कर को दोस्तों ऑस्कर में नॉमिनेट कर दिया गया है। कहां कर दिया गया है? ऑस्कर अवार्ड अभी दिया जाएगा, नॉमिनेशन में ये दोनों आ चुके हैं। ओके दोस्तों, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने जनरल पार्टिसिपेशन नीदरलैंड एनवीजीपीएन द्वारा किसके शेयरों के अधिग्रहण को मंजूरी दी है, जिससे कंपनी में इसकी हिस्सेदारी बढ़कर 71% हो गई है? तो दोस्तों यहां पे आपको पता है कि इंश्योरेंस में एफडीआई जब से चौहत्तर परसेंट कर दिया गया है इंश्योरेंस सेक्टर में, इंश्योरेंस एक्ट 1938 में अमेंडमेंट करके, तब से अब जो विदेशी कंपनियां 49% पे अटकी हुई थी वो अपने आप को आगे बढ़ा देंगी। ठीक है, अब वो अपने आप को आगे बढ़ाएंगी कि नहीं बढ़ाएंगी? तो भैया 49% शेयर था इसका। अभी तक क्या होता था कि बजाज एलियांज, तो एलियांज जो है उनचास परसेंट पे ही रह जाता था। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, तो प्रूडेंशियल जो है उनचास परसेंट पे ही रह जाता था। आईसीआईसीआई लुम्बार्ड, तो लुम्बार्ड उनचास परसेंट पे ही रह जाता था। एचडीएफसी स्टैंडर्ड लाइफ, तो स्टैंडर्ड लाइफ जो है उनचास परसेंट पे रह जाता था। एसबीआई लाइफ में कार्डिफ का भी यही हाल था। अब इन विदेशी कंपनियों के साथ ये मजबूरी थी कि उनको इंडियन कंपनी के साथ टाई अप करके खोलना था, होता था इंश्योरेंस कंपनी, जैसे टाटा एआईए। तो एआईजी। तो दोस्तों अब जो है ये अपनी हिस्सेदारी बढ़ा के मालिक बन जाएंगी। तो वही काम यहां पे हुआ है दोस्तों कि उस कंपनी ने जो फ्यूचर जनरली है, आ, इसने जो है इंडिया में जो उसका लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस है उसमें उसने क्या किया है कि अपनी हिस्सेदारी बढ़ा दी है, अपनी हिस्सेदारी बढ़ा दी है जनरली ने। जनरली है दोस्तों नीदरलैंड की, फ्यूचर यहाँ ग्रुप यहाँ का है, फ्यूचर जो है ग्रुप यहाँ का है और जनरली जो कंपनी है वो नीदरलैंड की है। तो अब फ्यूचर जनरली में जनरली का इकहत्तर परसेंट शेयर हो गया है। अभी तक मालिकाना हक नहीं था, अब मालिकाना हक हो गया है। ठीक है, फ्यूचर ग्रुप के साथ जो डील थी अमेजॉन की अभी कैंसिल हुई है। अब बहुत न्यूज बना था, अमेजॉन पे दो सौ दो करोड़ रुपए का जुर्माना भी लगाया गया, जुर्माना भी लगाया गया है। नहीं, सौ परसेंट एफ डी आई नहीं है, इंश्योरेंस में सेवेंटी फोर परसेंट एफ डी आई है। सौ परसेंट वाला मत याद करो, भूल जाओ, कंफ्यूज हो जाओगे। सौ परसेंट है इंश्योरेंस मध्यस्थों में, मध्यस्थ मतलब एजेंट होता है, ब्रोकर। ब्रोकर में कोई भी दिक्कत नहीं है, ब्रोकर तो एजेंट है, वो तो सभी इंश्योरेंस कंपनियों का कमीशन एजेंट है, वो सभी कंपनियों का प्रोडक्ट बेच रहा है। वो हंड्रेड परसेंट विदेशी रहे चाहे जीरो परसेंट विदेशी रहे, उससे कोई मतलब नहीं है। बात तो यहाँ पे जो डायरेक्ट कंपनियां हैं उनमें सेवेंटी फोर परसेंट ही है, ब्रोकर अलग है, वो इंश्योरेंस में इंटरमीडिएरी में हंड्रेड परसेंट। सैयद मोदी इंटरनेशनल, उनका कोई अपना प्रोडक्ट नहीं होता है। सैयद मोदी इंटरनेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप के संबंध में कौन सा पॉइंट सही है? तो चैंपियनशिप जो है दोस्तों ये badminton world federation Babu Banarsi Das indoor stadium Lucknow Uttar Pradesh में हुआ, बिल्कुल सही है। इंडिया की साइना नेहवाल ने जीता है पीवी सिंधु के खिलाफ, ये गलत हो गया। पीवी सिंधु ने जीता है सिंगल फाइनल, वीमेन सिंगल जो है पीवी सिंधु ने जीता है, साइना नेहवाल ने नहीं जीता है। Mixed double title, mixed double title जो है ईशान भटनागर ने और तनिषा क्रास्टो ने जीता है, ये बिल्कुल सही है। तो पहली बात और तीसरी बात सही है, यानी कि चौथा पॉइंट यहां पे हमारा बिल्कुल सही आ रहा है। इंडिया चौदह मेडल के साथ टॉप पे रही दोस्तों, और चाइना जो है दूसरे नंबर पे रही है। कितना अच्छा लग रहा है, अपने घर में बुला करके ऐसे बेइज्जत कर रहे हैं हम लोग, हैं कि नहीं? तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, तो देख सकते हैं आप, पीवी सिंधु ने जीता और पीवी सिंधु ने मालविका बंसोड़ को हराया। पीवी सिंधु दो हज़ार सोलह और ओलंपिक में मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला है, पहली भारतीय महिला। इसके पहले ये कारनामा सुशील कुमार ने किया था दो हज़ार आठ और दो हज़ार बारह के ओलंपिक में। दोस्तों इंटरनेशनल कस्टम डे प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? सीमा शुल्क दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है दोस्तों? तो ये मनाया जाता है आपका 26 जनवरी को जब हमने तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया और गोल्डन एरो स्क्वाड्रन की फ्लाइट लेफ्टिनेंट लेफ्टिनेंट शिवांगी सिंह ने इंडियन एयरफोर्स झांकी से जो है सैल्यूट दिया, सलामी दी। दोस्तों दूसरी भारतीय पायलट हैं जिन्होंने रिपब्लिक डे पर सलामी दी। पिछले साल भावना कंठ दरभंगा बिहार की थी, उनको उन्होंने ये कारनामा पहली बार किया था। इस बार रफेल की पहली आ, चालक, पहली महिला पायलट लेफ्टिनेंट शिवांगी बनारस की है दोस्तों, इन्होंने ये कारनामा किया है। तो पिछली बार पूछा था कि रिपब्लिक डे पर आ, कौन पहली बार महिला पायलट शामिल हुई परेड में, तो वो कहाँ की है, दरभंगा बिहार की है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था। अब इस बार दोस्तों, इस बार लेफ्टिनेंट शिवांगी बनारस वाली एग्जाम में आ सकती हैं कि नहीं आ सकती हैं? आ सकती हैं ना। तो दोस्तों ये जो कस्टम ड्यूटी है, एक्साइज ड्यूटी है, जीएसटी है, ये सब गुड्स एंड सर्विसेज पे लगता है। और इसके सीबीआईसी के हेड कौन है, यानी कि इनडायरेक्ट टैक्सेस एंड कस्टम के, central board of indirect tax and custom के जो है दोस्तों कौन है, ये आपको बताना है। ओके दोस्तों 2022 में अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस का विषय क्या है? What is the theme of the international customs day in 2022? तो इस बार की थीम क्या रही है इसकी? Custom digital transformation by embracing a data culture and building a data ecosystem. तो भैया सब डिजिटल हो रहा है, यहां भी डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन होना ही चाहिए। क्या बात है, समझ गए। एक अप्रैल से 31 दिसंबर तक का डेटा है कि 22 लाख कंसाइनमेंट जो है वो कस्टम ऑटोमेटेड सिस्टम से हुए हैं, बिना किसी ऑफिसर के इंटरफेयर के, बिना किसी ऑफिसर के इंटरफेस से। यही डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन है, यही डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन है जिसकी बात की जा रही है। सीबीआईसी के हेड कौन है? सीबीआईसी के हेड कौन है ये आपको बताना है कि कौन है सीबीआईसी के हेड। दोस्तों भारत ने हाल में दोनों देशों के बीच राजनयिक संबंधों को की स्थापना के 30 साल पूरे होने पर किस देश के साथ संयुक्त रूप से एक स्मारक लोगो लॉन्च किया? दोस्तों अभी एक हरा तीतर और एक हम लोग का मोर, हरा तीतर जापान का और मोर हमारे यहां का, कूटनीतिक साल जो है मनाने के लिए, संबंध मनाने के लिए यहाँ पे एक वो लोगो, ज्वाइंट लोगो बनाया गया था। अब ज्वाइंट लोगो जो है यहाँ पे बनाया जा रहा है।
विवेक जौहरी सबसे पहला आंसर आया है अनुराग कफालतिया का। विवेक जौहरी बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पे, बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों। यहाँ पे अगर देखा जाए तो इजराइल के साथ भी अपने संबंधों के 30 साल पूरे हुए हैं। तो हम लोग के तिरंगे में अशोक चक्र होता है, उनके जो है झंडे में होता है ऐसा आ, क्या कहते हैं, स्टार बना होता है। उसी स्टार से जो है इन्होंने उन्हीं के झंडे के कलर को लेते हुए ऐसे करके तीन बना दिया और अपने अशोक चक्र से जीरो बना दिया और हो गए इंडिया इजराइल की फ्रेंडशिप के 30 साल पूरे। इजराइल की कैपिटल है जेरूसलेम, तेल अवीव इसकी पुरानी कैपिटल है जो दुनिया का सबसे महंगा शहर चुना गया है। अब्राहिम समझौते के तहत यूएई पहला देश था गल्फ कंट्री जिसने इसको मुस्लिम कंट्री मान्यता नहीं देते हैं, आ, तो इसको जो है मान्यता दी है, ठीक है। तेल अवीव में अभी एम्बेसी खुला है यूएई का, संयुक्त अरब अमीरात का। इसके जो शेकेल इसकी जो है करेंसी है, हमाद इसका विद्रोही ग्रुप है, मोसाद इसकी खुफिया एजेंसी है, दुनिया की सबसे खतरनाक एजेंसी। आइसाक यहाँ के राष्ट्रपति हैं और नफ्ताली बेनेट यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। तो इसका स्मारक लोगो भी लॉन्च किया गया है इजराइल। राष्ट्रपति की ओर से कौन सा विभाग भारत की आकस्मिक निधि का प्रबंधन करता है? Which department manage the contingency fund of India on behalf of the president? Contingency fund मतलब होता है दोस्तों भारत की आकस्मिक निधि। भारत की आकस्मिक निधि जिसके बारे में आज 9 बजे मैं टर्मिनोलॉजी पढ़ाने भी वाला हूं। भारत की आकस्मिक निधि, कुछ लोग ये सोचते हैं कि बाढ़ वाड़ के भूकंप भूकंप के लिए होती है, नहीं भैया, कुछ और रीजन होता है, ये रीजन नहीं होता है, ठीक है। तो ये पहले 500 करोड़ रुपए की हुआ करती थी, पिछले साल बजट में इसको अप्रत्याशित रूप से बढ़ा के तीस हजार करोड़ कर दिया गया। बचपन से हम लोग इकोनॉमिक्स में 500 करोड़ ही इसके बारे में जानते थे, अब ये तीस हजार करोड़ का ये कर दिया गया है। अब यहां पे सवाल ये है दोस्तों कि इसका जो है मैनेजमेंट कौन करता है? तो दोस्तों यहां पे अगर आप देखिए तो यहां पे डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर, अच्छा, ये सारे डिपार्टमेंट जो हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री के हैं। छठा डिपार्टमेंट कौन बना है? छठा डिपार्टमेंट अभी पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज वाला डिपार्टमेंट बना है ना। तो आपको ये जान के बड़ी खुशी होगी कि पांच सचिव होते हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री में, और जो सबसे वरिष्ठ होता है, आज मैं नई बात बता रहा हूं, जो सबसे उनमें से सीनियर होता है उसे वित्त सचिव कहते हैं। अक्सर आप देखते होंगे कि वित्त सचिव किसी और डिपार्टमेंट का भी सचिव होता है। हाँ, तो पांच डिपार्टमेंट में जो आ, सचिव होगा उसमें जो सबसे अधिक एज का होगा उसको वित्त सचिव कहा जाता है। बात समझ में आ रही है? बफरिंग हो रहा है? कौन बफरिंग कर रहा है भाई? चलो वेरी गुड, बफरिंग नहीं हो रहा है, मैंने देख लिया। अब दोस्तों अगर हम लोग यहां पे बात करें, ये बड़ी बढ़िया बात है कि नहीं है। आज 9 बजे से बैंकिंग फिर से शुरू कर रहा हूं पढ़ाना, तो इसलिए आप लोग जो है उस सेशन में आ जाएंगे, ओके। और जो मैं अभी वॉरियर बैच निमिषा मैम और सुमित सर और राधे सर के साथ लॉन्च कर रहा हूं, उसमें मैं एडिशनल में क्या पढ़ाऊं, आप लोग थोड़ा सा मुझे गाइड भी करिएगा GA by Piyush sir Telegram पे कि 2 फरवरी से आ रहा है तो उसमें क्या क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए, ये आप लोग जो है थोड़ा सा डिस्कस करिए कि क्या मैं आप लोग को डिलीवर करूं उस बैच में, मजा आ जाए। तो दोस्तों अब यहाँ पे देखिए, भारत के आकस्मिक निधि भारत के राष्ट्रपति की ओर से वित्त मंत्रालय के आर्थिक मामलों के विभाग द्वारा तैयार की जाती है। आर्थिक मामलों के विभाग द्वारा क्या की जाती है, तैयार की जाती है दोस्तों। इसे कार्रवाई कार्रवाई द्वारा कार्यकारी कार्रवाई द्वारा संचालित किया जाता है। आपदा और संबंधित अप्रत्याशित व्यय के दौरान उपयोग किया जाता है। हाल ही में सरकार ने आकस्मिक निधि के खर्च के मानदंडों में बदलाव किया है, जिससे कुल कोष का 40% व्यय सचिव के डिस्पोजल में रखा जा सकता है। देखिए भाई साहब, व्यय सचिव के एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी के डिस्पोजल में रखा जा सकता है। दोस्तों आप मुझे दो चीज बताइए, एक तो ये बताइए कि फाइनेंस सेक्रेटरी कौन है हमारे देश के, फाइनेंस सेक्रेटरी कौन है, और दूसरी बात ये बताइए कि एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी कौन है हमारे देश के, एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी कौन है, फाइनेंस सेक्रेटरी कौन है। ग्यारह बजे रोज क्लास होता है हमारा।
तो दोस्तों यहाँ पे 40 परसेंट यानी कि अगर तीस हजार का 40 परसेंट देखा जाए, तीस हजार करोड़ का 40 परसेंट, तो करीब बारह हजार करोड़ रुपए एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी खर्च कर सकता है। कंटीजेंसी फंड का अधिकार राष्ट्रपति का होता है। ये देखिए सरकार कैसे चेंज कर रही है इसको, राष्ट्रपति के भी अधिकार को कम कर रही है। देख रहे हैं आप, कंटीजेंसी फंड से राष्ट्रपति के सिग्नेचर से पैसा निकलता है, इसका 40 परसेंट का अधिकार एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी को दिया जा रहा है, एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी को दिया जा रहा है। सोच लीजिए। हाल ही में कौन सा बैंक हैकर्स द्वारा बैंक के सर्वर को हैक करके बैंक के फंड से 12 करोड़ रुपए अन्य बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने की वजह से खबरों में था? तो दोस्तों इस बैंक में हैकर्स ने क्या किया कि बैंक के सर्वर को ही हैक कर लिया और फिर बैंक के पैसे से, बैंक के फंड से, किसी कस्टमर के फंड से नहीं, बैंक के फंड से 12 करोड़ रुपए निकाल के अलग अलग राज्यों के कई अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया लोगों के। आंध्र प्रदेश महेश कोऑपरेटिव अर्बन बैंक इसका नाम है, आंध्र प्रदेश महेश कोऑपरेटिव बैंक। यहाँ पे 12 करोड़ रुपए इसके जो है कहीं दूसरी जगह ट्रांसफर हो गए, हैकर्स ने बैंक के ही जो है कि सर्वर को हैक कर लिया। इसमें कहीं ना कहीं अंदर कई आदमी इन्वॉल्व होगा। दोस्तों an atlas of the bird of Kerala, यानी कि दोस्तों निम्नलिखित में से किस राज्य को भारत में अपनी तरह का पहला राज्य स्तरीय पक्षी एटलस मिला है, बर्ड एटलस मिला है दोस्तों, तो ये केरल को मिला है। क्या किसको मिला है? केरल को मिला है, ठीक है। तो दोस्तों जितनी भी डेढ़ सौ जो है प्रजातियां हैं उनके लिए जो है दोस्तों ये जो है एटलस जो है वहां के लोगों को समझने में बहुत आसानी करेगा। तो ये दोस्तों एटलस, बर्ड एटलस जो है केरल में भारत का पहला बर्ड एटलस हुआ है। केरल हर चीज में नंबर वन है। किस चीज में नंबर वन है? हर चीज में ही नंबर वन है। इस पे हम लोग चर्चा करते हैं शाम को पांच बजे। शाम को पांच बजे वाले session में सिक्स मंथ Current Affairs के साथ स्टैटिक जीके भी मैं ऐड करने वाला हूं, क्योंकि अब तैयारी esic के लिए होगी, अब esic के लिए होगी। गुड मॉर्निंग भैया, गुड मॉर्निंग सभी को। भारत ने किस राज्य में बने लिविंग रूट ब्रिज के लिए यूनेस्को की विश्व विरासत टैग की मांग की? भाई जीवित रूट से, पेड़ों के जीवित जड़ से ये ब्रिज बनाए जाते हैं। ऐसा नेचर का खूबसूरत दृश्य कहां होता होगा। मैंने, मैं कल शादी में गया, रात को बारह बजे वहां से निकला, सुबह चार बजे आ गया। ढाई सौ से ज्यादा किलोमीटर हम लोग ट्रेवल करके कि आपकी क्लास मिस न हो। पता चला कि टेलीग्राम पे मैं जब उधर ट्रेवल कर रहा था, ड्राइव कर रहा था, तो बहुत सारा बवाल हुआ।
पता चला एक लड़की को, एक लड़की ने स्क्रीनशॉट डाला कि एक लड़के ने उससे फ्रेंडशिप के लिए बोला है और स्क्रीनशॉट आ गया। उसके बाद उस पर डिबेट होने लगी, लड़का लड़की झगड़ा करने लगे, बीच में ईश्वर राव जैसे जो है एक दो जो है खतरनाक खिलाड़ी बीच में आग में घी भी डालने का काम कर रहे हैं। तब तक कुछ लड़कियों जो पुरानी हमारी स्टूडेंट्स हैं उन्होंने जो है लड़के को सपोर्ट किया कि नहीं तुम गलत कह रही हो, ये भाई मेरा ऐसा नहीं है, तो ये ऐसा कभी आज तक हम लोग से बात नहीं किया तो तुमसे कैसे करेगा, ऐसा वो है ही नहीं, हम लोग पिछले साल दो साल से जान रहे हैं। तो अब वो साक्ष्य भी था, स्क्रीनशॉट भी था। तो ऐसे केस में यार अब बहुत बहस चली। फिर मैंने, बसंत ने मुझे बताया, तो मैंने फिर देखा और फिर देख के मुझे बड़ा वो लगा यार कि इतनी छोटी छोटी बात का तुम लोग कितना बड़ा बड़ा इशू बनाते हो, इसे पर्सनल लेवल पे ही हैंडल हो जाना चाहिए चीज़ें। पब्लिक डोमेन में दोनों की बेइज्जती हुई है, क्यों दोनों की बेइज्जती हुई है? तो कभी कभी क्या होता है, देखो यार एक बात बताएं, एक बार सबकी गलती माफ कीजिए, एक बार, दोबारा ना करे। देखो अगर समझाने के बाद अगर वो दोबारा ना करे, अगर दोबारा करे तब वो स्क्रीनशॉट तुम उसको पब्लिक करो, तब तुम कंप्लेन करो। पहले तुम समझा लो और उसके बाद अगर वो समझ गया तो बात खत्म। क्योंकि यार देखो अब, अब मैं एकदम उसको अन्यथा मत लेना, उसको दूसरे वे में लेना। अगर कोई किसी से फ्रेंडशिप करना चाहता है तो उसको तो बोलना पड़ेगा ना, एक बार तो बोलेगा ही कम से कम वो। अब तुम्हारा मन नहीं है, तुमने मना कर दिया, वो चला गया अपने रास्ते। लेकिन भाई एसबीआई में जॉब लगी है तो अब उसको भी तो शादी ब्याह का जो है कि इस समय चस्का लगा होगा कि जो है कि हम हम भी जो है किसी बैंक एम्प्लॉय से ही शादी करें, तो जो बढ़िया पढ़ लिख रही होगी उससे कोई एक बार फ्रेंडशिप का ऑफर दे दिया। लेकिन इसका मतलब नहीं है तुमने मना कर दिया वो नहीं करेगा, अगर दोबारा करे तो फिर जो है सजा उसको मिलनी चाहिए। लेकिन ऐसे उसको जो है बेइज्जत मत करो, बेचारे का शादी ब्याह हुआ अभी दस बीस लाख रुपया, अभी सरकारी नौकरी लगा एसबीआई में, अभी दहेज मिलेगा, अभी लड़की नहीं, लड़की पिताजी लोग लाइन लगाएंगे उसके यहाँ। तो बस मेरा दोनों लोग को यही समझाने का है कि भैया कोई भी ऐसी चीज़ें आपस में मत कीजिए जिससे कि हमारा नाम खराब हो, और ये सब चीज़ें जो है ग्रुप में ना डिबेट का कारण बने। तो दोस्तों ये लिविंग रूट ब्रिज जो है यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज टैग की मांग की गई है यहाँ पे मेघालय में, मेघालय में मांग की गई है।
अब दोस्तों ये जो है हमें सबसे ज्यादा मजा आया उसमें ये लड़कियां जो है जो दो तीन चार आई और कहे ना ना ये ऐसा नहीं है, नहीं नहीं ये ऐसा नहीं है, नहीं नहीं ये ऐसा नहीं है। तो मुझे बहुत हंसी आई। अब देखो तो लड़की ही लड़की की दुश्मन बनी है, लड़कियों को तो सपोर्ट करना चाहिए ऐसे टाइम पे, वो बेचारी अकेले पड़ गई एकदम हमारे ग्रुप में। तो Zoological Survey of India has underlined some green rules for the living root bridge of Meghalaya to get the UNESCO World Heritage Site tag. UNESCO का वर्ल्ड हेरिटेज साइट टैग के लिए आवेदन किया गया है। मेघालय का खोंगजोम विलेज वो जो है विसल सिटी है, विसल विलेज है भारत का, ये जो है अभी टूरिज्म वाला अवार्ड भी जीता है। मेघालय का खोंगजोम विलेज जीता है, मध्य प्रदेश का लटपुरा विलेज जीता है, और एक तेलंगाना का भी कोई विलेज था वो भी जीता है, एक और कोई था वो भी जीता है। क्लियर है? मेघालय के राज्यपाल दोस्तों कौन है? सत्यपाल मलिक है। कौन है? मेघालय में मौसिन राम जगह है दोस्तों, मेघों का आलय, बादलों का घर। मौसिन राम एक ऐसी जगह है जो कि दुनिया का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है, दुनिया का सबसे बड़ा वर्षा वाला स्थान है। <laughs> अब ऐसे मुझे एक बात याद आ रही है, बरसाती मेढक जिसको रेन फ्रॉग कहते हैं, एक बरसाती मेढक का नाम रखा गया है ग्रेटा थनबर्ग के नाम पे, ग्रेटा थनबर्ग के नाम पे रखा गया है, समझ गए दोस्तों। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने कृषि मशीनीकरण पर उप मिशन के गाइडलाइंस में संशोधन किया है ताकि कृषि मशीनीकरण के लिए ड्रोन खरीदने में मार्च 2023 तक 40 से 100% सब्सिडी प्रदान की जा सके, जिसके तहत कृषि मशीनरी प्रशिक्षण और परीक्षण संस्थान, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद संस्थान और कृषि विज्ञान केंद्र और राज्य कृषि विश्वविद्यालय को सब्सिडी मिलेगी। ये सब सब्सिडी प्राप्त करने के हकदार हो जाएंगे क्योंकि इनके पास ड्रोन आ जाएगा, उसी ड्रोन से ये लोग सिखाएंगे, ट्रेनिंग देंगे। तो दोस्तों जो है इस पे 100% सब्सिडी प्राप्त करने के हकदार है, 100%। सोचिए जितने भी बड़े-बड़े संस्थान हैं, ठीक है, तो यहाँ पे 40 से 100% सब्सिडी की जो है घोषणा की गई है ड्रोन खरीदने में। केंद्र ने केंद्र सरकार की स्वास्थ्य योजना की संशोधित वेबसाइट और मोबाइल ऐप को माई सी जी एच एस के नाम से लॉन्च किया। सी जी एच एस योजना किस साल शुरू की गई थी? Central government health scheme, my central government health scheme जो है ऐप लॉन्च किया गया है।
ओके दोस्तों, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने 24 जनवरी 2022 को केंद्र सरकार की स्वास्थ्य योजना की संशोधित वेबसाइट और मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। दोस्तों अभी जो है 24 जनवरी को कौन सा दिन मनाया गया और 25 जनवरी को कौन सा दिन मनाया गया बताइएगा। एक नया दिन शुरू किया गया है, वो कब शुरू किया गया है? गुड डॉट के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे अपॉइंट किया गया? गुड डॉट के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नीरज चोपड़ा जी है। नीरज चोपड़ा जी बाईजूस के हैं, है ना। नीरज चोपड़ा जी आरबीआई के हैं। Neeraj Chopra ji Tata AIA life insurance company के हैं और नीरज चोपड़ा जी गुड डॉट के भी हैं। गुड डॉट क्या है दोस्तों? गुड डॉट क्या है? ये वेजिटेरियन वाला है, है ना। ये सिंबल वेजिटेरियन का सिंबल होता है। तो प्लांट बेस्ड मीट, जो नॉनवेज खाने के शौकीन है, तो प्लांट बेस्ड मीट कंपनी है गुड डॉट। इसने नीरज चोपड़ा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। इस सहयोग के साथ कंपनी प्लांट आधारित मीट की नई कैटेगरी के बारे में जागरूकता पैदा करना चाहती है लोगों के मन में। यह एक संदेश भी देना चाहता है कि जीवन शैली और भोजन विकल्पों में छोटे बदलाव करके आप दुनिया को एक बेहतर जगह बनाने में एक जो है बहुत बड़ी जो भूमिका अपनी अदा कर सकते हैं। ठीक है, तो it also want to send out a message that a small changes in lifestyle and food choices can go long way in making the world a better place. ये बात मैंने इंग्लिश में भी इसलिए कही ताकि इंप्रेशन जो है इस बात की ज्यादा जाए। इस ठीक है, पीएम मोदी ने 29 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया। इस पुरस्कार में कितने रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाता है? तो 29 बच्चों को जो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिया गया है इसमें 1 लाख रुपए, कितने दोस्तों, 1 लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा, बहुत बढ़िया। प्रधानमंत्री ने उन, ये तो हो ही गया, आगे बढ़ते हैं। 20वें ढाका इंटरनेशनल फिल्म महोत्सव में एशियाई फिल्म प्रतियोगिता कैटेगरी में किस भाषा की ड्रामा फिल्म कुझंगल ने बेस्ट फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो दोस्तों ये कुझंगल ने जो है कि बेस्ट फिल्म का पुरस्कार जीता। ये एक तमिल मूवी है, याद रखिएगा, और मरक्कर मलयालम मूवी है और असुरन भी तमिल मूवी है। ठीक है, अच्छा ये बताओ जय भीम कौन सी लैंग्वेज की मूवी है? जय भीम, जय भीम कौन से लैंग्वेज की मूवी है जिसको भी ऑस्कर के लिए नॉमिनेट किया गया, नॉमिनेशन में जा चुका है वो। भारत किस देश के साथ मौजूदा साइंस एंड टेक्नोलॉजी सहयोग को 3 और वर्षों के लिए बढ़ा रहा है? तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी सहयोग को 3 और साल के लिए बढ़ा रहा है दोस्तों श्रीलंका। क्लियर है?
ओके, 29 में 15 लड़के हैं, 14 लड़कियां हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया दिव्या, बहुत बढ़िया, शाबाश। तो दोस्तों श्रीलंका की स्थिति इस समय खराब है। श्रीलंका ने जो है यहाँ पे भारत से बहुत मदद ली है। इस समय वहां फूड इमरजेंसी लगाई गई है और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन को उसने अपने जो है 50 साल की लीज पे कुछ जो है टैंक्स भी दिए हैं, जो ऑयल टैंक्स हैं जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय में बने थे। प्रधानमंत्री मोदी जी ने और किसने वर्चुअली भारत सहायता प्राप्त सामाजिक आवास इकाइयों की परियोजना का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों ये जो है India assisted social housing unit project का उद्घाटन इस समय जो है दोस्तों प्रवीण जगन्नाथ, प्रवीण जगन्नाथ जी मॉरिशस के प्रधानमंत्री हैं और मॉरिशस की कैपिटल है पोर्ट लुइस और रुपया करेंसी है और इसके राष्ट्रपति जो है मॉरिशस के वो है पृथ्वी राज सिंह रूपन। और प्रवीण जगन्नाथ, प्रवीण जगन्नाथ के दोस्तों जो है क्या कहते हैं पिताजी अरविंद जगन्नाथ जी का भी निधन हुआ है। उन्हें हमने पिछले के पिछले साल पद्म विभूषण से सम्मानित किया था। वो मॉरिशस के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति दोनों रह चुके थे अरविंद जगन्नाथ। इस बार का हम लोगों ने पद्म विभूषण किसको दिया है? सुंदर पिचाई को, सत्या नडेला को दिया है। इस बार 128 लोगों को हम लोग ने दोस्तों पद्म पुरस्कार दिए हैं, ठीक है, जिसमें से 3 लोग को मरने के बाद दिए हैं। गीता प्रेस के अध्यक्ष को दिया है, राधा कृष्ण जी को हम लोगों ने मरने के बाद। केवल चार, चार में से 3 लोग मरने के बाद मिले पाए हैं। एक आदमी जो है, एक मतलब औरत जो है, शास्त्रीय गायिका जो है प्रभा अत्रे जी जो महाराष्ट्र की हैं, उनको जीते जी मिल गया। बाकी 3 लोगों को तो मरने के बाद मिला है, मरणोपरांत मिला है। 4 लोगों को पद्म विभूषण मिला है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। टोटल 128 लोगों में <clears throat> करीब जो है दोस्तों 17 लोगों को वो मिला है आपका क्या कहते हैं पद्म भूषण, और 107 लोगों को पद्मश्री मिला है और 4 लोगों को पद्म विभूषण मिला है, ठीक है। <clears throat> दोस्तों लखनऊ आईपीएल टीम जो भारत की सबसे महंगी टीम है, जो 7090 करोड़ में बिकी थी, जिसे गोयनका ग्रुप ने खरीदा था, है ना, गोयनका ने खरीदा था ना, अहमदाबाद को सीवीसी ने खरीदा था, ऐसा ही हुआ था ना यार, बता दिया करो तुम लोग। तो इस लखनऊ की नई टीम का क्या नाम रखा गया है? इस लखनऊ की नई टीम का क्या नाम रखा गया है? तो इस लखनऊ की नई टीम का रखा, नाम रखा गया Lucknow super giant. RP Sanjeev Goenka group growing legacies, ये इस तरीके से पूरा लोगो रहेगा, आरपी संजीव गोयनका ग्रुप।
<clears throat> ठीक है, जनरल बिपिन सिंह रावत को मिला है, कल्याण सिंह जी को मिला है और गीता प्रेस वाले जी को मिला है, राधा कृष्ण जी को और प्रभा अत्रे को मिला है। बिल्कुल बहुत बढ़िया, शानदार। दोस्तों 2022 के मध्य तक किस कंपनी द्वारा दुनिया के सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का अनावरण करने की उम्मीद है? तो दोस्तों ये जो है मेटा के द्वारा किया जा रहा है। मेटा ही दोस्तों फेसबुक की मदर कंपनी है, यानी मेटा फेसबुक का बदला हुआ नाम है। सबसे तेज सुपर कंप्यूटर ये जो है बनाने वाला है, क्योंकि इसको खुद की जरूरत है दोस्तों। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को डेवलप करने के लिए सुपर कंप्यूटर की आवश्यकता होगी जो प्रति सेकंड क्विंटल ऑपरेशन करने में सक्षम हो। दोस्तों Indian armed force selected Saab for supply of anti armour weapon dot dot dot. दोस्तों भारतीय सशस्त्र बल ने single shot anti armour weapon 84 की सप्लाई के लिए इस पे जो है स्वीडन की कंपनी साब को चुना है। स्वीडन की कंपनी साब को चुना है दोस्तों single shot anti armour weapon 84 के सप्लाई के लिए। ए के एक सौ तीन हम सत्तर हजार रशिया से खरीद रहे हैं दोस्तों, और ए के दो सौ तीन राइफल हम यहां पे बना रहे हैं अमेठी में रशिया की मदद से। दोस्तों यहां पे बात करें तो साब जो है इसका हेडक्वार्टर स्वीडन की कैपिटल स्टॉकहोम में है। ओके, क्लियर है। ये दोस्तों सिंगल शॉट प्रणाली ने क्राफ्ट हेलीकॉप्टर के बख्तरबंद वाहनों और कर्मियों को उतारने वाली संरचनाओं के खिलाफ प्रभावशीलता साबित की है। ठीक है, क्लियर है। किस बैंक ने फिटनेस वॉच में easy pay integrated debit card सुविधा शुरू की है? Which bank has launched easy pay integrated debit card facility in fitness watch? तो दोस्तों ये जो है सिटी यूनियन बैंक ने फिटनेस वॉच में easy pay integrated debit card सुविधा शुरू की है। बात समझ में आ गई, क्लियर है। सिटी यूनियन बैंक ने गुकी, गुकी यानी कि smart tech enabled preventive health care platform और एनपीसीआई के साथ ये RuPay on the go payment जो है लॉन्च किया है। तो दोस्तों याद रखिएगा कि इसका नाम कब इजी पे रखा गया है। ऐसे ही बैंक ऑफ बड़ौदा ने भी बी डब्ल्यू डब्ल्यू लॉन्च किया था, एक ऐसा वॉच जिससे पेमेंट भी हो जाए और फिटनेस भी पूरा ध्यान में रहे, सारी फिटनेस की जानकारी भी मिल जाए। ऐसे ही एसबीआई ने टाइटन पे शुरू किया था दोस्तों, अगर आपको याद हो तो। भारतीय नौसेना के पी एट आई विमान ने ए एस डब्ल्यू अभ्यास सी ड्रैगन 2022 में कहां पे भाग लिया? तो ये अमेरिका के पोर्ट ऑफ गुआम में भाग लिया है। अमेरिका के पोर्ट ऑफ गुआम में ही मालाबार एक्सरसाइज भी हुआ था। ठीक है, इसमें भी बहुत सारे जो है कि देश जुड़े। पी एट आई विमान हमारा जो है इंडियन नेवी का विमान है। कैसा विमान है? इंडियन नेवी का है विमान जो पनडुब्बी रोधी युद्ध जो है जो उसको खोजता है सबमरीन्स को।
टोही विमान है, समुद्र टोही विमान है, तो ये इसका परीक्षण वहां पे किया गया, ठीक है, क्लियर है। इंडियन नेवी के जो है हेड कौन है दोस्तों? इंडियन नेवी के हेड हैं आपके आर हरि कुमार। एक मिनट, एयर चीफ विवेक राम चौधरी और आर हरि कुमार नेवी चीफ, ठीक है। और एयरफोर्स के हेड कौन है? मनोज मुकुंद नरवणे हैं, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। गुआम दोस्तों अमेरिका की टेरिटरी में है दोस्तों, माइक्रोनेशिया, कैपिटल इसकी हगतना है और ओशिनिया कॉन्टिनेंट में ये दोस्तों आता है, ठीक है। आरबीआई ने पूर्व CAG, controller and auditor general, नियंत्रक एवं का परीक्षक, जिन्होंने कोयले घोटाले का पता लगाया था, विनोद राय जी, इनको किस बैंक के स्वतंत्र अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है? इसके इंडिपेंडेंट चेयरमैन दोस्तों कौन बने हैं? तो ये Unity Small Finance Bank, Unity Small Finance Bank के प्रथम ये जो है इंडिपेंडेंट चेयरमैन बने हैं। यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक दोस्तों भारत पे और सेंट्रम नामक कंपनी ने मिलकर शुरू किया है, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। इस शर्त पे इसको बारहवां स्मॉल फाइनेंस बैंक बनाया है भारत सरकार ने कि ये जो है पीएमसी घोटाला जो हुआ था, Punjab and Maharashtra cooperative bank घोटाला, तो पीएमसी बैंक को क्या कर लेगा? अधिग्रहित कर लेगा, पीएमसी बैंक को अधिग्रहित कर लेगा, ठीक है। और दोस्तों आज की ताजा खबर कि पीएमसी बैंक को मर्ज कर दिया गया है, ये एकदम ताजा ताजा खबर बता रहा हूं। विलय को मंजूरी मिल गई, विलय हो गया, विलय हो गया दोस्तों। Unity Small Finance Bank is the twelfth small finance bank, open its first branch in Mumbai on first November 2021। एक नवंबर 2021 को यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक दोस्तों मुंबई से इसने अपना पहला ब्रांच खोल के काम शुरू किया। 1100 करोड़ की इक्विटी कैपिटल, 20,000 कस्टमर और दोस्तों एसेट बेस जो है 2400 करोड़ रुपए का है, ठीक है, क्लियर है। अब ये जो पीएमसी बैंक घोटाला हुआ था, इनके लोगों को पैसा कैसे मिलेगा? तो पहले तो 5 लाख रुपए कौन दे देगा? 5 लाख रुपए जो है वो 90 दिन के अंदर कौन दे देगा? डीआईसीजीसी दे देगा।
सारे ग्राहकों को पैसा जो है नब्बे दिन के अंदर ऊपर पैसा है, इसके ऊपर पैसा है वो कैसे दिया जाएगा? तो सुनिए, दस साल में मिलेगा ग्राहकों का फंसा पैसा। कब से मिलेगा? दस साल में मिलेगा ग्राहकों का फंसा हुआ पैसा। यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक इसके तहत पीएमसी बैंक की संपत्तियों और देनदारियों के साथ जमाओं का अधिग्रहण करेगा। इसके बाद पीएमसी बैंक में जिन ग्राहकों का पैसा फंसा है उन्हें अगले तीन साल से दस साल के भीतर पूरा पैसा वापस मिल जाएगा। समझना, समझ गए? क्लियर है? <clears throat> सभी जमाकर्ताओं को पांच लाख रुपए का पहला भुगतान तो डीआईसीजीसी द्वारा किया जाएगा, फंड ट्रांसफर करते ही किया जाएगा। इसके बाद क्या होगा, पहले और दूसरे साल के बाद पचास पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। धीरे धीरे करके यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक जब बड़ा होता जाएगा आपको पैसा देते जाएगा। पहला पांच लाख मिल गया, इसके बाद का पचास हजार मिलेगा पहले साल के अंत में, फिर उसके बाद पचास हजार मिलेगा दूसरे साल के अंत में, यानी छह लाख रुपए टोटल मिल गया। इसके बाद दोस्तों तीन साल के बाद एक लाख रुपए मिलेगा, यानी पहले साल पचास, दूसरे साल पचास, तीसरे साल एक लाख। फिर चौथे साल के पूरे होने पर ढाई लाख रुपए मिलेगा और पांच साल के बाद साढ़े पांच लाख रुपए का भुगतान किया जाएगा। पांच साल के बाद साढ़े पांच लाख, तब तक कंपनी बड़ी हो जाएगी और बड़ी हो जाएगी, कमा लेगी। और दोस्तों दस साल में लोगों का पूरा पैसा दिया जाएगा, दस साल में जो है पूरा पैसा दिया जाएगा। <clears throat> क्या हो रहा है, बफरिंग हो रहा है क्या? क्यों बफरिंग हो रहा है, सही बताओ। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया। मुंबई में यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में नहीं है जी, दिल्ली में है। ये यहाँ पे गलत लिखा है, ठीक है, इसको जो है एक बार करेक्ट तुम लोग देख लेना। तो दोस्तों ये थे आज के खबरें। अब हम लोग करते हैं रिवीजन, अब हम लोग करते हैं रिवीजन, लेकिन रिवीजन भी आज का खतरनाक है, एकदम नए नए क्वेश्चन मिलेंगे आपको। दोस्तों नॉर्थ ईस्ट के लिए कोविड नाइनटीन टेस्टिंग के मोबाइल डायग्नोस्टिक लैब का शुभारंभ किसने किया? तो मोबाइल टेस्ट डायग्नोस्टिक लैब जो है दोस्तों इसका शुभारंभ जितेंद्र सिंह जी ने किया। किसने किया? जितेंद्र सिंह जी ने। पीएम मोदी दोस्तों दुनिया के सबसे मोस्ट पॉपुलर वर्ल्ड लीडर चुने गए हैं। कितने परसेंट इनकी अप्रूवल रेटिंग है? अप्रूवल रेटिंग मतलब जिसकी बात मानी ही मानी जाती है। तो दोस्तों ये दुनिया में सबसे लोकप्रिय विश्व वर्ल्ड लीडर्स में आ जो है यहाँ पे मोदी जी हैं। इकहत्तर परसेंट अप्रूवल रेटिंग है। इनकी बात दुनिया में एक जिस भी नेता से कह देते मान ली जाती है। ठीक है, योगा डे गए थे, बोल दिए, मान ली गए, एक सौ सतहत्तर देशों ने समर्थन कर दिया।
ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। मैक्सिको के राष्ट्रपति की अप्रूवल रेटिंग 66% है। इटली के मारियो ड्रैगी की जो है प्रधानमंत्री की 60% रेटिंग है, लेकिन 71% अप्रूवल रेटिंग हमारे नेता की है। मॉर्निंग कंसल्ट पॉलिटिकल इंटेलिजेंस द्वारा जारी ये ग्लोबल रेटिंग सर्वे है। ओके, क्लियर है। Which bank signs MOU with GIFT SEZ to boost financial services? <clears throat> वित्तीय सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए किस बैंक ने गिफ्ट स्पेशल इकोनॉमिक जोन से टाई अप किया है? तो दोस्तों स्पेशल इकोनॉमिक जोन में जब कोई बैंक अपना काम करती है तो उसे ऑफशोर बैंकिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑफशोर बैंकिंग कहते हैं। स्पेशल इकोनॉमिक जोन में जो बैंक होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ऑफशोर बैंक्स कहते हैं। जो फॉरेन करेंसी में डील कर सकते हो उन्हीं को ऑफशोर बैंकिंग करने को दिया जाता है। तो ये गिफ्ट जो है Gujarat international financial tech city SEZ, ठीक है। कोटक महिंद्रा बैंक उदय कोटक इसके head, Mumbai headquarter, let's make money simple इसकी टैगलाइन। क्लियर है दोस्तों। Deendayal Upadhyay National Rural Livelihood Mission has celebrated the Agri Nutri Garden Week from dot dot dot. Deendayal Upadhyay NRLM ने डॉट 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 से कृषि पोषक उद्यान सप्ताह मनाना शुरू किया है। तो दोस्तों ये 10 से 17 जनवरी तक जो है ये कृषि पोषक उद्यान सप्ताह मनाया गया है। दीनदयाल उपाध्याय इसी योजना के तहत दोस्तों सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को प्रमोट किया जाता है, स्वयं सहायता समूह को गांव में प्रमोट किया जाता है। देखिए गांव में ये स्वयं सहायता समूह दिख भी रहा है, <clears throat> सेल्फ हेल्प ग्रुप दिख भी रहा है, <clears throat> ठीक है दोस्तों। भारत 2026 तक दुनिया के तीसरे सबसे बड़े एथेनॉल उपभोक्ता के रूप में किसको पीछे छोड़ देगा? तो दोस्तों इंडिया जो है यहां पे चाइना को पीछे छोड़ देगा, तीसरा सबसे बड़ा एथेनॉल कंज्यूमर बन जाएगा। एथेनॉल पॉलिसी लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन है दोस्तों? बिहार है। एथेनॉल पॉलिसी लाने वाला भारत का पहला राज्य बिहार है, ठीक है दोस्तों। कल आरआरबी एनटीपीसी का बवाल क्या बचाया बच्चे इलेक्शन के समय पे कि वो जो रेल मंत्री को झुकना पड़ गया और आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी टू और ग्रुप डी या जितने एग्जाम थे जो सिलेक्शन के लिए कमेटी बैठा दी, एग्जाम को रद्द कर दिया। ये होता है इलेक्शन के टाइम पे आंदोलन करने का पावर। और तुरंत रिजल्ट आया था और उसमें जो है बवाल मच गया। अब उसमें बहुत सारे टीचरों पे जो है एफआईआर दर्ज हो गया है छात्रों को भड़काने के लिए। बहुत सारे के यूट्यूब चैनल को ब्लॉक किया जा रहा है, बहुत सारे के यूट्यूब चैनल को नोटिस भी गई है, ठीक है।
तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है ना। इसके बयान के अनुसार भारत 2026 तक दुनिया के तीसरे सबसे बड़े एथेनॉल कंज्यूमर के रूप में चीन से आगे निकल जाएगा। तीन करोड़ लीटर उम्मीद जो है की जा रही है यहाँ पे इसके कंजम्पशन की। दोस्तों भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गुजरात में किस मंदिर के पास नए सर्किट हाउस का उद्घाटन किया? तो दोस्तों सोमनाथ मंदिर के पास इन्होंने 30 करोड़ रुपए की अधिक की लागत से एक सर्किट हाउस का उद्घाटन किया। विजय माल्या के लंदन स्थित घर को बेचने का अधिकार किस बैंक को मिला है? तो दोस्तों यूबीएस बैंक यानी यूनाइटेड बैंक ऑफ स्विट्जरलैंड को घर बेचने का अधिकार, यानी ये फ्रॉडिया आदमी भारत में ही नहीं लंदन में भी बैठ के फ्रॉड किया है, इसलिए from billionaire to beggar in London, beggar in London, beggar मतलब भिखारी। Story of Richie rich Vijay Mallya now homeless in London. अब बेघर हो गए भाई साहब, इनका घर वो। अच्छा यूबीएस बैंक की बात कर लो तो ये आ, स्विस बैंक कहा जाता है, स्विट्जरलैंड का बैंक है ना, इसको स्विस बैंक कहा जाता है, जहां पे सारे नेता परेता और जितने बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट का काला धन रखा होता है, है ना। उसके साथ भी ये भाई साहब जो दुनिया के जो काला धन रखा है उसके साथ भी ये जो है धोखाधड़ी कर दिए। तो यूबीएस बैंक ने लंदन में भगोड़े व्यवसायी विजय माल्या के घर पर कब्जा करने और बेचने का अधिकार हासिल कर लिया है, जहां वह अपने बेटे सिद्धार्थ और पंचानवे वर्षीय मां ललिता के साथ रहता है। यानी माल्या को उनके घर से बेदखल कर दिया जाएगा। विजय माल्या के प्रत्यर्पण मामले में यह एक बड़ी प्रगति हो सकती है। तो यूबीएस का जीडीपी फोरकास्ट आप लोग देखते हैं, जैसे आईएमएफ ने अभी जो जीडीपी फोरकास्ट किया है दोस्तों वो 9% कर दिया है ना, या 9.1% कर दिया है, 9.5 से कम करके 9 या 9.1% कर दिया आईएमएफ ने। आईएमएफ ने अभी घटा दिया है अपने जीडीपी फोरकास्ट को, अब साढ़े नौ वाला मत याद रखना। थल सेना के दोस्तों अगले उपाध्यक्ष कौन होंगे? Next deputy chief of army staff दोस्तों ये मनोज पांडे होंगे, मनोज पांडे। तो ये हम लोग रैपिड फायर रिवीजन कर रहे हैं दोस्तों, इसलिए ये चीज हम लोग देखें। आर्मी डे हम लोग कब मनाते हैं? पंद्रह जनवरी को, और वेटरन्स डे कब मनाते हैं? चौदह जनवरी को। आठ अक्टूबर को air force day, navy day चार दिसंबर को। दोस्तों भारत की पहली पैरा बैडमिंटन एकेडमी किस शहर में स्थापित की गई? तो लखनऊ में की गई है, एकदम उन्नत उपकरणों और इक्विपमेंट्स के साथ ये लखनऊ में पैरा बैडमिंटन एकेडमी जो है स्थापित की गई है। इसरो ने हाल ही में एक इंजन का परीक्षण किया जिसका यूज गगनयान मानव अंतरिक्ष मिशन के तहत भारत के पहले मानव वाहक रॉकेट को शक्ति प्रदान करने के लिए किया जाएगा। इस इंजन का क्या नाम है? इस इंजन का नाम है विकास इंजन।
इस इंजन का क्या नाम है दोस्तों? इस इंजन का नाम है विकास इंजन, ठीक है। और ये महेंद्रगिरी में जो है इसको किया जा रहा है। महेंद्रगिरी क्या है दोस्तों? प्रपल्सन कॉम्प्लेक्स है, जहां पे इन इंजनों का परीक्षण, देखिए ये इंजन का परीक्षण चल रहा है, ये इंजन का परीक्षण चल रहा है कि नहीं चल रहा है, इंजन का परीक्षण चल रहा है कि नहीं चल रहा है, तो कुछ सेकंड के लिए चला के इसका परीक्षण किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन हाल ही में भारत का पहला संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी युवा जलवायु चैंपियन बना है? Who among the following has recently become India's first United Nations Development Programs Youth Climate Champion? UNDP का हेडक्वार्टर दोस्तों न्यूयॉर्क में है, याद रखिएगा। तो यूथ क्लाइमेट चैंपियन कौन बन गया है? प्राजक्ता कोली बन गई। कौन बन गई है? प्राजक्ता कोली। इनका नाम याद है यार, ये हमको जो है ये यूट्यूब पे बहुत आती है। यूट्यूब पे एक से एक मम्मी का एक्टिंग और इसका एक्टिंग उसका एक्टिंग करती हैं। Prajakta Koli known for her YouTube channel Mostly Sane, बिल्कुल, is an Indian YouTuber and actress who makes comedy videos. Her video are focused mostly on relatable and observational comedy related to daily life situation. ठीक है, तो दोस्तों प्राजक्ता कोली को भारत की पहली यूएनडीपी युवा जलवायु चैंपियन बन गई हैं। वह विभिन्न ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जैसे यूट्यूब, इंस्टाग्राम आदि पर कंटेंट क्रिएटर हैं। ओके दोस्तों, रिसर्चर्स ने हाल ही में स्वीडिश पर्यावरण कार्यकर्ता थ्रेटा थनबर्ग के नाम पर किस प्रजाति के जानवर का नाम रखा है? Researchers have recently named which species of animal after Swedish environmental activist Greta Thunberg. तो दोस्तों ये जो है रेन फ्रॉग यानी बरसाती मेढक का नाम रखा गया ग्रेटा थनबर्ग के नाम पे। ठीक है, क्या नाम रखा गया है? प्रिस्टीमेंटिस ग्रेटा थनबर्गई। शोध तो चलो ये हो गया दोस्तों। बारबाडोस के प्रधानमंत्री का नाम बताइए जिन्होंने जनवरी 2022 में दूसरे कार्यकाल के लिए शपथ ली है। तो दोस्तों ये जो बारबाडोस है इसका नाम आपने पिछले महीने सुना था कुछ, 31 दिसंबर के लगभग में। मिया मोटली दोस्तों इसके जो है प्रधानमंत्री का नाम है। बारबाडोस का नाम सुना था कि नहीं सुना था बताओ? इसकी जो कैपिटल है ब्रिज टाउन है। सुना था? कुछ सुना सुना सा लग रहा है। डॉलर जो है यहाँ की जो है करेंसी भी है, ये भी अपनी करेंसी को डॉलर कहता है। कुछ सुना? अच्छा, 400 साल बाद बारबाडोस की को ब्रिटेन से आजादी मिली थी और बना था रिपब्लिक। पिछले महीने की घटना है, पिछले महीने की ही ये दोस्तों घटना है। सभी लोगों को याद है कि नहीं याद है?
ब्रिटिश उपनिवेश बनने के लगभग 400 साल बाद बारबाडोस दुनिया का सबसे नया रिपब्लिक बन गया है। कैरिबियाई आइलैंड है ये बारबाडोस। महारानी एलिजाबेथ द्वितीय को राष्ट्र के प्रमुख के पद से हटा दिया है। इसी के साथ डैम सेंड्रा प्रूनेला मेसन जो है ये बारबाडोस की पहली प्रेसिडेंट बन गई, क्योंकि प्रेसिडेंट होता ही नहीं था, प्रधानमंत्री के ऊपर एलिजाबेथ होती थी। आज भी कई जगह है, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, जमैका है, बहुत सारी ऐसी जगह है जहां प्रधानमंत्री के ऊपर ब्रिटेन की महारानी का नाम लिखा होता है, यानी राष्ट्रपति की जगह ब्रिटेन की महारानी का नाम होता है। ये रिपब्लिक बन गया, यानी अब यहां राष्ट्रपति होगा, जैसे भारत में राष्ट्रपति होता है वैसे यहां भी राष्ट्रपति होगा। क्लियर है, याद रहेगा। तो दोस्तों ये प्रथम राष्ट्रपति बनी थी डैम सेंड्रा प्रूनेला, और ये जो है अभी हम लोग बात किए वो प्रधानमंत्री की बात की, ठीक है, क्लियर है। चलिए दोस्तों, Jahnavi Dangeti NASA launch operation के केनेडी स्पेस सेंटर फ्लोरिडा में अंतरराष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष कार्यक्रम को पूरा करने वाली एकमात्र भारतीय बन गई हैं। जानवी किस राज्य से हैं? जानवी किस राज्य से हैं? तो जानवी आंध्र प्रदेश से हैं दोस्तों। कहां से हैं? आंध्र प्रदेश से। देखिए ये सब भी देखिए, अनिल मेनन हो गए, राजाचारी हो गए, सिरिसा बंदला हो गए, स्वाति मोहन हो गई, हमारी दरभंगा बिहार की भावना कंठ हो गई, हमारी अभी रिपब्लिक डे परेड में इंडियन एयरफोर्स की राफेल चलाने वाली उड़ाने वाली लेफ्टिनेंट शिवांगी बनारस की ही हैं। तो ये हो गई। तो दोस्तों ये लोग जो है कैसे बनते हैं पायलट? मैंने लेफ्टिनेंट शिवांगी का देख रहा था कि वो बी, कुछ बीएससी यूएससी करी थी, बीएचयू में एनसीसी ज्वाइन करी थी एयर वाला, और उसमें 2016 तक, 13 से 16 तक ट्रेनिंग करी, उसके बाद इंडियन एयरफोर्स में चली गई। भाई साहब ऐसे भी हुआ है, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश की 19 साल की इंजीनियरिंग की छात्रा जानवी दांगेती ने अमेरिका के अलबामा में नासा लॉन्च ऑपरेशन के केनेडी स्पेस सेंटर में अंतरराष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष कार्यक्रम, एक तरीके का ये एग्जाम होगा, एक तरीके की ये ट्रेनिंग होगी जिससे गुजरनी। महेंद्रगिरी में जो इसरो का जो गगनयान मिशन 2023 में होने वाला, उसके इंजन के जो खतरनाक परीक्षण हो चल रहे हैं, जो खतरनाक परीक्षण चल रहे हैं, ये महेंद्रगिरी है कहाँ पे जहां पे ये परीक्षण चल रहे हैं? तो ये इसरो प्रपल्सन कॉम्प्लेक्स तमिलनाडु महेंद्रगिरी में है। कहाँ पे? तमिलनाडु में है, महेंद्रगिरी में, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलोर में है जबकि, और उसके हेड अभी बने हैं एस सोमनाथन। इसरो के हेड के सिवन की जगह एस सोमनाथन बन गए। Which of the following country has been make unique business ID mandatory for e-commerce entity? E-commerce कंपनियों के लिए यूनिक बिजनेस आईडी को अनिवार्य करने वाला देश पहला बांग्लादेश बन गया दोस्तों, जिसने इसको अनिवार्य कर दिया है, ठीक है।
बांग्लादेश शेख हसीना, बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान, गांधी पीस प्राइज 2020। निम्नलिखित में से किस देश ने परियोजनाओं को फिर से शुरू करने से पहले दसू बांध परियोजना पीड़ितों के लिए पाकिस्तान से 38 मिलियन अमेरिकी डॉलर की मांग की है? दोस्तों आप यहां पे एक देख रहे हैं बस जो है बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त था। पिछले साल इस बस में दोस्तों 36 चीनी नागरिक जा रहे थे पाकिस्तान में दसू डैम बनाने के लिए। दसू डैम में दोस्तों एक आत्मघाती ने इस बस में जो है अपना आपको बम से उड़ा लिया, जिसमें 10 चीनी नागरिकों की मौत हो गई और 26 बुरी तरीके से घायल हुए, बुरी तरीके से जख्मी हुए। अब चाइना पाकिस्तान में काम करेगा तो ये तो सहना पड़ेगा। पाकिस्तान में क्रिकेट खेलने जाओ तो उसमें बस बम उड़ाने लगते हैं सब, उनको पता नहीं क्या दिक्कत है दूसरे को देख करके, दूसरे देश को देख करके कोई नहीं मिलता उनके देश में, तो फिर भारत में आके कश्मीर में ही कश्मीरियों को ही मारते हैं। अगर आर्मी वाले मिले ठीक है, नहीं तो कश्मीरियों को ही उड़ा देंगे वो, वो ऐसा करते हैं। तो मतलब उनका जो हॉबी है, उनका ये हॉबी है कि मतलब दो चार दस बीस लोग को मार के मर, मरने का, मतलब इनका, इनको बोला गया कि इससे जो है इनको जो है ऊपर बहुत स्पेशल ट्रीटमेंट मिलता है। इनको स्पेशल ट्रीटमेंट में गरम कढ़ाई में जो है तेल की जगह रिफाइंड यूज करके इनको भूना जाता है। तो इस, इस वजह से ये लोग ऐसा करते हैं कि रिफाइंड मिलेगा वहां पे। तो ये जो है चाइना ने कहा कि हम ये डैम की परियोजना तभी शुरू करेंगे जब तुम, यानी भिखारी, भिखारी देश से चाइना मांग रहा है, 38 मिलियन अमेरिकी डॉलर दोगे तब हम देंगे। 38 मिलियन अमेरिकी डॉलर तुम हमको पहले मुआवजा दोगे तब हम शुरू करेंगे। समझ रहे हैं मेरी बात? क्लियर है भाई? मेरी आवाज आ रही है कि नहीं तुम लोग को? बीच बीच में बफर होने लग रहा है क्या? मेरे में तो यार सही चल रहा है यार। तो दोस्तों ये जो है फिर ग्यारह ग्यारह मिलियन दिया और फिर से मतलब पाकिस्तान ने सेटलमेंट किया। तो ये जो है इन दोनों लोग के बीच में दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए ये जो है चला। भाई पाकिस्तान भिखारी भले है लेकिन अपने जो है चाइना को नाराज थोड़ी करेगा। तो बोला हाँ हाँ हम दे रहे हैं भैया, दे रहे हैं, दे रहे हैं, दे रहे हैं, अरे मत हम देंगे देंगे। तो ये जो है दिया। 21 जनवरी को निम्नलिखित में से किस राज्य ने स्थापना दिवस के रूप में मनाया है? 21 जनवरी को किस राज्य के स्थापना दिवस मनाए गए थे दोस्तों? तो त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय, इन तीनों को जो है दोस्तों जो है स्थापना दिवस 21 जनवरी को मनाया गया था। 21 जनवरी को मनाया गया था, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। 21 जनवरी 1972 को ये तीनों जो है दोस्तों पूर्ण राज्य बन गए थे 1972 में। हाल ही में केंद्र सरकार ने खबरी फर्जी खबर फैलाने के लिए पाकिस्तान बेस्ड कितने YouTube channel, Twitter, Instagram account को ब्लॉक करने का आदेश दिया है? तो दोस्तों यहाँ पे 35 जो है YouTube channel, Twitter, Instagram account को ब्लॉक करने का आदेश दिया है। ठीक है, पिछले साल दिसंबर में भी दोस्तों 20 यूट्यूब चैनल ब्लॉक किए गए थे। दो महीने में दूसरी बार एक्शन। यहाँ पे भारतीयों को मिसगाइड किया जाता है इन चैनल्स के थ्रू, भारतीयों को भड़काया जाता है और भ्रामक खबरें फैला करके पाकिस्तान में ये एक नया आतंकवादी मॉड्यूल है, खालिस्तानी मूवमेंट को हवा दी जाती है, फेक चीजें चलाई जाती हैं, भड़काया जाता है भावनाओं को। ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों 35 पाकिस्तान बेस्ड जो है चैनल्स को ब्लॉक किया गया। अच्छा, ये ब्लॉक कौन सा मंत्रालय के अंतर्गत आएगा? ये ब्लॉकिंग जो है चाइना के भी 220 ऐप ब्लॉक किए गए थे तीन बार में, तो ये कौन सा मंत्रालय है जो ऐप, वेब पोर्टल इन सब के लिए जिम्मेदार है? दोस्तों महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती 23 जनवरी पराक्रम दिवस, नेताजी पुरस्कार शिंजो आबे। ये जयंती मनाने के लिए किस स्मारक पर प्रतिमा स्थापित की जा रही है? तो दोस्तों ये होलोग्राम प्रतिमा जो है इंडिया गेट पर स्थापित की जा रही है, यानी कि देश का नायक इंडिया गेट पर सलामी देगा। दोस्तों इंडिया गेट पे इनको हम लोग सलामी देंगे। ये होलोग्राम प्रतिमा का अनावरण किया गया। सोचिए, इंडिया गेट पे हमारे भारतीय नायक को होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए मित्रों? होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? दोस्तों वर्ष 2021 की best women's FIFA player of the year किसे चुना गया है? तो ये एलेक्सिया पुतेलस को चुना गया है। एलेक्सिया पुतेलस जो है बार्सिलोना क्लब से खेलती हैं और स्पेन की हैं। इन्हें 2021 की बेस्ट महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर चुना गया है। फीफा में 104 भारत की रैंकिंग है। फीफा का जो हेडक्वार्टर है ज्यूरिख है, जियानो इन्फेंटिनो यहाँ के हेड है। फीफा वर्ल्ड कप 2022 में कतर में होगा। दोस्तों किस देश ने वैज्ञानिकों ने, किस देश के वैज्ञानिकों ने एक्सरे द्वारा कोरोना का पता लगाने की घोषणा की है? तो कोरोना के द्वारा जो है पता लगा लेंगे, अरे एक्सरे के द्वारा कोरोना का पता लगा लेंगे दोस्तों स्कॉटलैंड वाले। ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित परीक्षण डेवलप किया, कुछ ही मिनटों में कोविड 19 का सटीक निदान करने के लिए एक्सरे का यूज करता है। University of West of Scotland के शोधकर्ताओं द्वारा विकसित परीक्षण प्लेटफॉर्म S A R S C O V two, देखो ये वायरस का नाम है, कोविड नाइनटीन वायरस का नाम नहीं है। S A R S C O V two ये वायरस का नाम होता है, कोरोना वायरस का नाम भी याद रखिए। Severe acute respiratory syndrome corona virus two क्योंकि पहला आ चुका है दो हज़ार तीन चार में।
वायरस का पता लगाने में सक्षम है जो पीसीआर परीक्षण की तुलना में कहीं अधिक तेजी से होता है, जिसमें आमतौर पर लगभग दो घंटे लगते हैं। स्कॉटलैंड यूके का एक अहम हिस्सा है दोस्तों, ठीक है। स्कॉटलैंड की जो कैपिटल है एडिनबर्ग है और करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग। दोस्तों किस देश ने एक मेट्रो स्टेशन का नाम महात्मा गांधी के नाम पर रखा है? किस देश ने एक मेट्रो स्टेशन का नाम महात्मा गांधी के नाम पे रखा है? तो ये मॉरिशस ने दोस्तों एक मेट्रो स्टेशन का नाम ही महात्मा गांधी पर रखा है। आपको पता है अभी मॉरिशस के लिए हम लोग बहुत सारी मदद कर रहे हैं, हम रोज कुछ न कुछ न्यूज में हम आपको बता ही रहे हैं मॉरिशस के लिए। तो मॉरिशस हमारा मित्र देश है दोस्तों, तो महात्मा गांधी के नाम पर एक उसने मेट्रो स्टेशन का ही नाम रख दिया, क्या बात है। प्रवीण जगन्नाथ प्रधानमंत्री हैं, इन्होंने मेट्रो एक्सप्रेस परियोजना के लिए भारत के समर्थन के लिए आभार व्यक्त करने के लिए देश के प्रमुख मेट्रो स्टेशनों में से एक का नाम महात्मा गांधी स्टेशन के नाम पर रखने का फैसला किया है। जगन्नाथ जी ने कहा कि मुझे आपको यह सूचित करने का सौभाग्य मिला है कि मेट्रो एक्सप्रेस परियोजना के लिए भारत का समर्थन के लिए आभार व्यक्त करने के लिए मेरी सरकार ने एक प्रमुख मेट्रो स्टेशन का नाम महात्मा गांधी स्टेशन रखने का फैसला किया है। ठीक है, क्लियर है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने भी दोस्तों मॉरिशस के साथ टाई अप किया है हेलीकॉप्टर एक्सपोर्ट के लिए, यह भी हमें याद रखना होगा। वीरता पुरस्कार पोर्टल द्वारा आयोजित इंटरैक्टिव वर्चुअल संग्रहालय का उद्घाटन किसने किया? Who has inaugurated the interactive virtual museum organised by Gallantry Award portal? Gallantry Award portal के लिए दोस्तों यहां पर किसने किया है, फटाफट बताइए। हाँ, मोदी जी के नाम पे सिक्किम का रोड है, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छे आप लोग बता रहे हैं। बस एक मिनट दीजिए, आप लोगों को बहुत बढ़िया बढ़िया जानकारी मैं और भी दूंगा। आज मेरा मन ही कर रहा है लोग को इतनी जानकारी देने का, मेरा मन कर रहा है कि हम क्या बताएं, मैं क्या करूं, आप बताइए। तो दोस्तों बस दो मिनट मुझे दीजिएगा आप। हाँ दोस्तों, तो यहाँ पे हम लोग बात करें गैलेंट्री अवार्ड पोर्टल की, ठीक है। गैलेंट्री अवार्ड पोर्टल की हम लोग इंटरेक्टिव वर्चुअल म्यूजियम की बात करें कि जिनको भी वीरता पुरस्कार मिलता है उनके जीवन के ऊपर एक ये जो है वर्चुअल संग्रहालय रहे और उनके जीवन के बारे में उनकी बलिदान की कहानियों को लोग जान सके। अजय भट्ट जी हमारे डिफेंस राज्य मंत्री भी हैं। गैलेंट्री अवार्ड पिछले साल दोस्तों जो मिला था 144 लोगों को मिला था, ये आपको पता है। लेकिन इस बार दोस्तों तीन सौ चौरासी लोगों को गैलेंट्री अवार्ड्स मिला है। अब 144 भूल जाइएगा। अब देखिए, अभी देखिए पद्म पुरस्कार जैसे आप पुराना वाला भूल जाइए, अब की बार 128 लोगों को मिला है, जिसमें से 170, 107 लोगों को पद्म श्री मिला है, 17 लोगों को पद्म भूषण और 4 लोगों को पद्म विभूषण मिला है। वैसे ही अब आपको गैलेंट्री अवार्ड्स भी पुराना वाला भूल जाना है क्योंकि रिपब्लिक डे आ गया है। ठीक है, ओके, क्लियर है, याद रहेगा, समझ गए। तीन सौ चौरासी गैलेंट्री अवार्ड्स में से 12 लोग को शौर्य चक्र मिला है, 29 को परम विशिष्ट सेवा मेडल मिला है, 4 को उत्तम युद्ध सेवा मेडल मिला है, 53 को अति विशिष्ट सेवा मेडल मिला है, 13 को युद्ध सेवा मेडल मिला है, 122 को विशिष्ट सेवा मेडल मिला है, इक्यासी लोगों को, 81 लोगों को सेना मेडल मिला है, 2 वायु सेना मेडल मिले हैं। नीरज चोपड़ा जी को दोस्तों क्या मिला है? परम विशिष्ट सेवा मेडल मिला है। ठीक है, वो सूबेदार हैं चौथे राजपुताना राइफल में, इंडियन आर्मी के राजपुताना राइफल में दोस्तों वो सूबेदार हैं। ठीक है, उन्हें विशिष्ट सेवा मेडल मिल चुका था, अब उन्हें परम विशिष्ट सेवा मेडल मिला है ओलंपिक में गोल्ड लाने के लिए। क्लियर है, याद रहेगा। चलिए, तो ये बात हमें बतानी थी आप लोगों को, बहुत जरूरी बात थी। तो दोस्तों आज के जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें थी वो हम लोगों ने आपको बता दी, और दोनों दिन का भर भर के आप लोगों को क्या बता दिया, रिवीजन भी करा दिया। अब 9 बजे मुलाकात होगी आपके बजट के सेशन में, क्योंकि बजट आने वाला है, तो बजट के कॉन्सेप्ट तो आपको जानने ही चाहिए। बजट के कॉन्सेप्ट जानिए। फिर 11 बजे जनवरी का रिवीजन करिए, क्योंकि इस हफ्ते आप लोगों के इरेगुलरिटी रही, मेरी भी इरेगुलरिटी रही, कुछ मेंस एग्जाम की वजह से भी आप लोग परेशान रहे, तो अब वो रिवीजन करा रहा हूं मैं 11 बजे ऐप पे। फ्री क्लास है दोनों, 9 बजे वाली भी 11 बजे वाले भी। जीए भाई Piyush Sir पे रात में ही लिंक भेज दिया था, अभी से ही उसको आप लोग टिक करके इनरोल कर लीजिए, यानी कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो 9 बजे मिलते ही 11 बजे ऐप पे, ऐप पे मुझे डायरेक्ट फॉलो करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, वहां से फॉलो कर लीजिए। तो ये वो क्लासेस है जो आपके सिलेक्शन को और आपको अपडेट रखेंगी आपके esic के लिए। ठीक है, क्लियर है। Bye bye, thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, have a nice day. मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहिए। Bye bye.